सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम। आज के, आज का जो मुझे विषय दिया गया है, वो विषय मुझे दिया गया है डॉक्टर अंबेडकर और नारी उत्थान। और मुझे बहुत खुशी हुई जब मैं, मुझे इस विषय पर बोलने के लिए दिया गया, क्योंकि आ, मैं स्वयं एक नारी हूँ और मुझे मालूम है कि बाबा साहब ने हमारे जीवन को कैसे कैसे उसका उत्थान किया है हमारे जीवन का, या हमारे जीवन का कैसे उन्होंने सुधार किया है। आज जो हम नारी जिस मुकाम पर हैं, उस मुकाम पर हम सिर्फ और सिर्फ बाबा साहब जी की वजह से ही हैं। तो मैं शुरुआत करना चाहूँगी कि अगर हम भारत के प्राचीन इतिहास को देखें, अगर मैं उसकी बात करूँ, मैं थोड़े में पुराने इतिहास से लेकर आऊँगी, तभी हमें समझेगा कि बाबा साहब ने नारी के लिए क्या किया। क्योंकि अगर हम, हमें ये नहीं पता कि पहले हमारी दुर्दशा कैसी थी, तो हम ये नहीं समझ पाएँगे कि आज जो हमारी, आज जिस कंडीशन में हम जी रहे हैं, जो आज बहुत अच्छा हमें सभी अधिकार मिले हुए हैं, उसकी वैल्यू हमें समझ में नहीं आएगी। तो अगर हम वैदिक काल की बात करें या पुरानी अगर हम काल बात करें प्राचीन समय की, तो प्राचीन समय में भारत में जो है महिलाएँ मातृत्व सत्ता थी हमारी, और महिलाएँ जो हैं वो भारत में आ, माताओं का बड़ा सम्मान होता था, नारी का सम्मान होता था। लेकिन जब आर्य भारत में बाहर से आए तो उन्होंने सबसे पहले जो आ, सबसे पहले जिनके ऊपर उन्होंने आक्रमण किया वो भारत की जो नारी थी, क्योंकि वो अपने साथ में नारी नहीं लाए और उन्होंने महिलाओं महिलाओं के के ऊपर ही उन्होंने आक्रमण किया। और उसका परिणाम ये हुआ कि जो भारत की जो ऐसे सशक्त जो महिलाएँ थी उस वक्त, उस काल में, उन महिलाओं को उन्होंने मार डाला, उन महिलाओं को उन्होंने नरसंहार किया और फिर धीरे धीरे करके उनके जो परिवार थे उन परिवारों को भी उन्होंने नष्ट किया। हम राहुल संस्कृतान की जो बुक्स है वोल्गा से गंगा तक, उस किताब का हम रेफरेंस ले सकते हैं, उस बुक्स में हम पढ़ सकते हैं, उस बुक्स में हम देख सकते हैं कि महिलाओं की पहली स्थिति कैसी थी महिलाओं भारत में, और किस प्रकार से जो महिलाएँ थी वो पूरे पूरे अखंड ये जो जम्बूद्वीप था उसको वो चलाने का काम करती थी। वो मातृसत्ता थी, उन्हीं के नाम से पूरा चलता था। और फिर धीरे धीरे करके उन आर्यों ने महिलाओं को जो है गुलाम बना लिया, महिलाएँ दास बन गई, जिसका जो प्रतीक है वो प्रतीक आज भी महिलाएँ ढो रही हैं। और वो पैरों में जो पैरों में चुकटी पहनना, हाथ में चूड़ियाँ पहनना, फिर मांग में सिंदूर भरना, गले में मंगलसूत्र होना, नाक में ये नथनी होना, ये सब वो गुलामी का ही तो प्रतीक है। और अगर हम आज भी देखें तो गांव में आज भी कहते हैं कि इसकी नाक में नकेल डाल दो। नकेल डालने का मतलब होता है कि उसको अपने वश में करना। और यही उन्होंने क्या, महिलाओं के नाक में नकेल डाल दी। आज हमारी बहनें बड़े शौक से पहनती हैं उसको, लेकिन उसका अर्थ नहीं पता है कि उसका क्या मतलब रहा है उस वक्त। वो गुलामी का प्रतीक है ये सब चीज़ें हमारे जीवन में, मगर अब हम फैशन के रूप में उनको पहनते हैं।
उसके बाद में महिलाएँ धीरे धीरे करके पूरी तरह से जो है महिलाएँ गुलाम हो गई भारत में और वो इतनी गुलाम हुई कि उसकी हम कल्पना नहीं कर सकते, जिसको हम बोलते हैं पैरों की जूती हो गई महिलाएँ इस भारत में। आज भी सर्वसाधारण अगर हम जनसमूह को देखें तो बोलते हुए मिल जाते हैं, कई बार लोग कहते हैं महिलाओं को कि पैर की जूती पैर में ही शोभा देती है। और इसको मैंने, क्योंकि मैं उत्तर भारत में जब कभी मैं ट्रैवलिंग करती हूँ, मैंने बहुत बार इस सेंटेंस को मैं सुनती हूँ और मुझे बहुत दर्द होता है, क्योंकि जब कोई कहता है महिलाओं को कि पैर की जूती है तो मुझे ऐसा लगता है कि हम पैर की जूती नहीं हैं, हम हम पुरुषों को जन्म देने वाली हैं, हम उनको जन्म देते हैं, हम उनको पाल पोस के बड़ा करते हैं और फिर हम उनके पैर की अगर जूती हुई तो क्या जिस जूती से उन्होंने जन्म लिया तो वो पुरुष क्या जूती नहीं हुआ? वो पुरुष भी तो जूती हुआ, क्योंकि उसने जूती से ही जन्म लिया है। तो कई बार ये प्रश्न मेरे आ, मेरे दिमाग में आता है। और अगर हम देखें उसके बाद में वो जो जो काल था प्राचीन काल, उसके बाद में महिलाओं की स्थिति एकदम दयनीय हो गई। और फिर जैसे इतिहास में ये जिक्र है कि पुष्यमित्र शुंग जो था, उस शुंग ने ब्रह्मदत्त मौर्य की जो हत्या की, उस ब्रह्मदत्त मौर्य की हत्या करने के बाद में सुमति भार्गव नाम के जो एक ब्राह्मण थे, उनके काल में ये जो मनुस्मृति है सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में इस मनुस्मृति की रचना हुई और इस मनुस्मृति ने महिलाओं को इतना नर्क में लेके गए कि जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते। महिलाओं के जितने भी अधिकार थे उनको उनको सब अधिकारों का हनन करके उनको कैसे आ, उनको कैसे आजीवन उनको दास बना दिया जाए, तो उस किताब में वो सब कुछ लिखा गया। और उस किताब को ये जो पूरा भारत है, आज भी आज भी मैं कहती हूँ कि आज भी भारत में बहुत सारे लोग मनुस्मृति को ही मानते हैं, मनुस्मृति का ही वो पालन करते हैं। तो उस काल में फिर ये जो मनुस्मृति है, इस मनुस्मृति का इसको बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छे ढंग से लोगों के बीच में इसको ले जाया गया और लोग इसका ये जो किताब थी, इस किताब का वो आदेश का पालन करने लगे। मैं ये नहीं कहती कि सिर्फ सुमति भार्गव जो है वो अकेले ही इस चीज़ के लिए या इस किताब को लिखने के लिए लिखी थी, बल्कि उनके साथ में इसके बाद में इसका इसमें बहुत सारे अलग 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 जो संस्करण है वो जुड़ते चले गए। बहुत सारे लोगों ने इसमें अलग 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 बातों को लिखा। लेकिन जो बात मुझे आज भी जो मुझे बात दर्द देती है मनुस्मृति की, वो बात मुझे दर्द देती है कि जो जो भी अधिकार बाबा साहब ने संविधान में दिए हैं, उन सभी अधिकारों का हनन जो था वो हनन मनुस्मृति में किया गया। और हम देखते हैं कि मनुस्मृति की वजह से ही भारत की जो महिलाएँ हैं वो महिलाएँ और भी गर्त में जाती रही। और फिर उन्नीसवीं शताब्दी में जो एक सूरज का उदय हुआ, उस जिस सूरज को हम कहते हैं ज्योतिबा फूले, ज्योतिबा फूले महिलाओं की इस स्थिति को देखकर उनका मन द्रवित हो गया और उन्होंने देखा कि आ, महिलाओं को दास बना दिया गया। जैसे तुलसीदास जी, जिनको महान ऐसे कवि कहा गया है, हम उन तुलसीदास जी के बारे में ही मैं बताना चाहूँगी। तुलसीदास जी कहते हैं, ढोर गवार शूद्र पशु नारी, ये सब तारण के अधिकारी। मतलब ढोर ढोर मतलब पशु, गवार मतलब जो व्यक्ति गवार होते हैं, अनपढ़ व्यक्ति, गाँव के जो व्यक्ति होते हैं जिनको कुछ समझता है उनको गवार कहते हैं। आज भी इन शब्दों का यूज़ किया जाता है, ढोर गवार। शूद्र, जो चार वर्ण में जो चौथा वर्ण है उसको शूद्र कहा गया, पशु और नारी। सॉरी, ढोर नहीं, वो ढोल था। ढोल मतलब आ, आ, ढोल जिसको हम जिसको पीटा जाता है, तो ढोल को भी पीटा जाता है, गवार को भी पीटना चाहिए और शूद्र को भी पीटना चाहिए, नारी को भी और पशुओं को भी। तो ऐसे जो ये इन सभी को पी, पीटना चाहिए क्योंकि ये ताड़न के ही अधिकारी हैं। इनका अधिकार है कि ये लोग जो हैं, ये लोग पीटने के ही अधिकारी हैं, ये लोग, इन लोगों, ये लोग शोषण के ही अधिकारी हैं, इनको, इनका शोषण किया जाए। तो ऐसा तुलसीदास जी, तुलसीदास जी ने भी इस प्रकार से रामचरितमानस में उन्होंने जिक्र किया है महिलाओं के बारे में। और फिर ये जो सब हुआ तो ज्योतिबा फूले ने, ज्योतिबा फूले ने उन्नीसवीं शताब्दी में उन्होंने महिलाओं के लिए, उन्होंने सबसे पहले उन्होंने अपनी, उनकी जो, उनकी जो पत्नी थी, उनकी जो जीवन साथी थी, उन्होंने अपने जीवन साथी को सावित्रीबाई फूले को उन्होंने पढ़ाया। और सावित्रीबाई फूले को पढ़ाने के बाद में उस वक्त भी आसान नहीं था जब उन्होंने निर्णय लिया अपनी पत्नी को पढ़ाने का। बहुत कठिन ये निर्णय था क्योंकि उन्होंने घर, उनको घर छोड़ना पड़ा और बहुत समाज का बहुत विरोध सहन करना पड़ा। उस वक्त भी ऐसा हुआ कि ये लोग धर्म के खिलाफ जा रहे हैं क्योंकि पेशवाई थी उस काल में, उस काल में बहुत बड़ी पेशवाई थी और पेशवाओं के काल में जातिवाद, डिस्क्रिमिनेशन, पुरुष और महिलाओं का भेद चरम पर था पूरी तरह से। तो उस वक्त वो चरम पर वो चीज़ें थी जब ज्योतिबा फूले इस क्रांति को कर रहे थे। और ज्योतिबा फूले ने उसके बावजूद भी ज्योतिबा फूले रुके नहीं। सावित्रीबाई फूले को जब उन्होंने पढ़ाया, पढ़ाने के बाद में सावित्रीबाई फूले ने, माता सावित्रीबाई फूले ने, उन्होंने महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए स्कूल खोले और ना सिर्फ एक जाति की महिलाओं के लिए स्कूल खोले बल्कि उन्होंने भारत की सभी जातियों की महिलाओं के लिए उन्होंने स्कूल खोले। और देखो ना, एक रोटी का भी वो आधा आधा टुकड़ा, आधा टुकड़ा वो उन लड़कियों के लिए रखती थी जो लड़कियां पढ़ने के लिए हैं। उस आधे में से, आधे टुकड़े में से वो खुद दोनों पति, दोनों पति पत्नी आधा आधा टुकड़ा खाकर और पानी पीकर अपना पेट भर लिया करते थे। ये महान पुरुष हैं जिन्होंने, जिन्होंने बहुत बड़ी क्रांति की है, जिन्होंने समाज को बदलने का काम किया है। उसके बाद में हम देखते हैं कि वो काल में ज्योतिबा फूले ने बहुत बड़ा काम किया महिलाओं को पढ़ाने का, महिलाओं के उत्थान का। बहुत सारी चीज़ों में उन्होंने महिलाओं को इस दासता से निकालने का काम किया, लेकिन बेड़ियाँ कटी नहीं थी। मैं क्या बोल रही हूँ, बेड़ियाँ नहीं कटी थी, कानून नहीं बना था उस वक्त कि उस वक्त ऐसा कोई कानून बन जाए, क्योंकि मनुस्मृति एक कानून था। मनुस्मृति वो कानून था जिस कानून ने 1950 से पहले भारत में राज किया और आज भी राज कर रहा है। आज भी तो बहुत कम लोग मनु बाबा संविधान को मानते हैं। आज भी आज भी कहाँ बाबा लोग संविधान को मानना चाहते हैं। आज भी उस मनुस्मृति ही बहुत सारे गाँव में, बहुत सारे सिटी में, बहुत सारी जगहों पर देखने को मिलती है और लोग उसी का ही पालन करते हैं। तो बाबा साहब उस वक्त ज्योतिबा फूले ने काम किया, लेकिन हमारी बेड़ियाँ भी कटी नहीं थी। अभी वो कानून नहीं बने थे जो हमें जो हमें सुरक्षा दे सके, जो हमारा सुरक्षा कवच बन सके, जो हमें जो हमें उस दर्द, दरिद्रता से, उस नर्क से हमें बाहर निकाल सके, उस खाई से हमें बाहर निकाल सके। और फिर बीसवीं शताब्दी में बाबा साहब ने, बाबा साहब जब आए तो बाबा साहब ने महिलाओं के लिए सही में कहा, बाबा साहब का बहुत बड़ा योगदान है। मैं तो हमेशा कहती हूँ कि बाबा साहब ने ही मुझे जन्म दिया है और ये बात मैं सिर्फ कहती नहीं, इस बात को मैं अनुभव करती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि शरीर को जन्म देना ही बड़ी बात नहीं होती है। शरीर को तो कोई भी जन्म दे सकता है, पशु भी जो हैं वो भी एक नए जीव को जन्म देते हैं, लेकिन अधिकार नहीं मिलते हैं। तो उससे पहले, बाबा साहब से पहले बहुत सारी महिलाओं के जन्म हुए, लेकिन ऐसे ही चली गई, ऐसे ही मर गई। जैसे पशु की भांति हमारा जन्म हुआ और वैसे ही जैसे बड़े हम पैदा हुए, उसके बाद में हम बड़े हुए, संतान उत्पत्ति की और फिर उसके बाद बूढ़े हुए और मर गए। लेकिन जीवन में क्या किया हमने उसके अलावा, गुलामी के अलावा हमने करा क्या? बाबा साहब ने, बाबा साहब की जो लड़ाई थी वो लड़ाई संपूर्ण मानव जाति के लिए थी। और बाबा साहब ने भारत की सिर्फ एक वर्ग की महिलाओं के लिए काम नहीं किया, पूरे भारत की सभी वर्गों की महिलाओं के लिए बाबा साहब ने अधिकार दिए। और आप देखिए, बाबा साहब कहते हैं कि महिलाएँ इस भारत का आधा हिस्सा है। किसी ने इस बात का कभी जिक्र नहीं किया, किसी किसी व्यक्ति ने इस बात को कभी ऐसे आ, कभी इस बात को लगा नहीं किसी व्यक्ति को कि महिलाएँ जो है वो भारत का आधा हिस्सा है और इसके लिए बाबा साहब ने लड़ाई लड़ी। 1918 का अधिवेशन, ये मुंबई का अधिवेशन था। मुंबई के अधिवेशन में अकेले बाबा साहब और बाकी के सभी लोग, वो लोग जो अपने आप को बहुत बड़ा इस समाज का, इस समाज को दिशा देने वाले कहते थे, और देखिए उनकी मानसिकता को देखिए आप। उस वक्त उन्होंने ऐसा कहा उस अधिवेशन में कि लड़कियों की शादी 12 साल की उम्र तक कर देनी चाहिए। अब आप मुझे बताइए, 12 साल की बच्ची होती ही कितनी है? क्या उसको अपना पता होता है? अरे वो अपना भार नहीं उठा सकती तो दूसरे का भार क्या उठाएगी, वो क्या उठाएगी दूसरे का भार? मगर 12 साल की उम्र में लड़कियों की शादी कर देनी चाहिए, ऐसा कानून बनाने की बात चल रही थी। और उस वक्त अकेले अकेले बाबा साहब उस वक्त लड़े और बाबा साहब ने कहा कि 12 साल का बच्चा बहुत छोटा होता है, उसको अपना भी पता नहीं होता है, वो बाहर सहन नहीं कर सकता परिवार का, परिवार का बोझ वो कैसे उठाएगी बच्ची? जब शादी हो जाती है तो सारी जिम्मेदारियों को उठाना पड़ता है, वो बच्ची नहीं उठा पाएगी। और बाबा साहब पिता बने। इसीलिए मैं कहती हूँ कि बाबा साहब ने मुझे जन्म दिया, ये जो मैंने अभी पीछे बात कही, उन्होंने मेरे अधिकारों को जन्म दिया। आज मैं जो कुछ भी मेरे पास अधिकार है वो उनकी वजह से है। वो मेरी माँ और पिता हैं, मुझे देने वाले अधिकार दिलाने वाले वो मेरे माँ और बाप हैं। बाबा साहब ने ही ये अधिकार दिलाया कि लड़कियों की जो उम्र है 18 साल से पहले अगर कोई लड़कियों की शादी कर दे तो कानूनी वो जुर्म है। और आज आप देखिए, अगर आज कोई भी व्यक्ति किसी भी लड़की की शादी भले उसके माँ बाप 18 साल से पहले करते हैं तो कानूनी, कानून उनके ऊपर केस, कानूनी का, कानून के तहत वो जेल जाएँगे और शादी रुकेगी। और ये किसकी वजह से हुआ? ये बाबा साहब की वजह से हुआ, उनके अथक प्रयासों की वजह से हुआ। सोचिए एक पल को कि अगर वो व्यक्ति ना होता तो क्या होता? बारह साल में शादी की अगर उम्र तय कर दी जाती तो क्या होता? अब तक तो मैं बूढ़ी हो जाती, अब तक तो मैं बूढ़ी हो जाती, बड़ी ही नहीं हो पाती। बड़े होने का तो कोई सवाल ही नहीं होता। और बारह साल की उम्र के पीछे का जो कारण था वो ये था कि छोटे बच्चों की अगर शादी कर दो और उसको उसको अगर गुलाम बना लो तो बच्चे को गुलाम बनाया जा सकता है, बड़े को गुलाम नहीं बनाया जा सकता। क्योंकि जब आप छोटेपन में जब उसको गुलामी में रखते हो तो बड़े होने के बाद में उसकी हिम्मत ख़त्म हो जाती है आवाज़ उठाने की। और यही वो करना चाहते थे महिलाओं के साथ में, उसकी आवाज़ ही ना निकल पाए। बाबा साहब ने वैसा नहीं किया। बाबा साहब ने महिला, बाबा साहब ने कहा कि लड़की 18 साल से पहले उसकी शादी नहीं होनी चाहिए। और अकेले लड़े, कोई नहीं लड़ा, अकेले बाबा साहब लड़े इसके लिए। उसके बाद में बाबा साहब ने महिलाओं को आज जो हम, हमें जो मातृत्व लीव मिलती है, जिसको हम बोलते हैं मैटरनिटी लीव, तो ये मातृत्व अवकाश जिसको कहते हैं, अवकाश किसकी वजह से है? ये बाबा साहब की वजह से है। बाबा साहब अकेले लड़े इसके लिए। इसके लिए जब बाबा साहब लड़ रहे थे कानून में तो तो बाकी के लोग कह रहे थे कि देश पर अतिरिक्त भार पड़ेगा, क्योंकि उस वक्त अगर उनको अवकाश दे दिया गया महिलाओं को मातृत्व अवकाश, तो काम कौन करेगा? अगर वो काम नहीं करेंगे और उनको फुल पेमेंट भी देंगे, वेतन भी फुल मिलेगा, तो इस भार को कौन उठाएगा? तो बाबा साहब ने कहा कि इस भार को तो उठाया जा सकता है, लेकिन हमें उस माँ के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना पड़ेगा जो बच्चों को जन्म दे रही है। और उसके अगर हमें स्वास्थ्य का ध्यान रखना है तो हमें ये बात, तो हम समाज को इतना भार तो इस देश को उठाना ही पड़ेगा कि वो मातृत्व अवकाश दे महिलाओं को, और मातृत्व अवकाश देकर फुल, उसको फुल वेतन भी मिले, फुल वेतन का अवकाश मिलना चाहिए, ताकि उसकी चिंता, महिलाओं को वो कमा रही है तो उसकी चिंता दूर हो जाए। नहीं तो उसको लगेगा कि बच्चे को जन्म देने के बाद में इनकम कहाँ से आएगी, कैसे वो अपने परिवार को चलाएगी। कितनी दूर की सोची बाबा साहब ने हम महिलाओं के बारे में, कितनी दूर की। ये बाबा साहब एक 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 बात के लिए बाबा साहब लड़ रहे थे हमारे लिए। क्या बाबा साहब महिला थी?
आप मुझे बताइए, क्या बाबा साहब महिला थे? वो भी पुरुष थे। वो भी चाहते तो आराम से जैसे बाकी के पुरुष हैं, उनके लिए क्या, वो थोड़ा ना गुलाम है, गुलाम तो हम थे। वो तो वैसे भी मतलब पुरुष सत्ता है, पुरुष सत्तात्मक है यहाँ पर। तो आज भी, आज भी अगर हम देखें तो आज भी भारत में जो है वो आ, जो पुरुष वर्ग है उसी का ही अधिकार है, उसी का ही सब चलता है। लेकिन बाबा साहब ने वैसा नहीं किया। वो वो हमारे पिता बने, वो हमारी माँ बने। और एक माँ, एक पिता अपने बच्चे को कभी भी रोता हुआ नहीं देख सकता। वो ये चाहता है उसका भविष्य कैसे बने, और बाबा साहब ने वही किया। बाबा साहब ने हमारे भविष्य को बनाने के लिए उन्होंने वो सब किया जो वो कर सकते थे। उसके बाद हम देखते हैं 1950 में, जिसको बोलते हैं, जिस जो बहुत बड़ा जो बात थी वो थी हिंदू कोड बिल। बाबा साहब ने सोचा कि चलो मैं मेरे बच्चों के लिए, मैं मेरी बच्चियों के लिए, मैं मेरी बेटियों के लिए एक ऐसा कानून बना दूँ जिस, जिस और ऐसा कानून कानून को मैं सुरक्षित कर दूँ जहाँ मेरी बच्चियों के सभी अधिकार सुरक्षित हो जाए। और आप देखिए, जब बाबा साहब 1950 में ये जो कानून है, जो कानून बनाने की बात बाबा साहब कर रहे थे, जिसको बोलते हैं हिंदू कोड बिल, सभी ने इसका विरोध किया। स्वामी कारपत्री दिल्ली में रहते थे, उन्होंने विरोध किया। तो ये जो हिंदू कोड बिल का जो विरोध था, ये विरोध पहले जो प्रथम जो हमारे राष्ट्रपति श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी, उन्होंने भी इसका विरोध किया, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भी इसका विरोध किया, बहुत सारे लोगों ने इसका विरोध किया। बाबा साहब अकेले इस हिंदू कोड बिल के लिए लड़ते रहे, क्योंकि बाबा साहब जानते थे कि अगर महिलाओं के अधिकारों को मैंने आज सुरक्षित कर दिया तो उनकी हज़ारों सालों की जो दास्ता है वो दास्ता उनकी कट जाएगी। और उसमें उसमें अधिकार था, जैसे उसमें पति की संपत्ति में अधिकार, पिता की संपत्ति में अधिकार, दत्तक लेने का अधिकार और शिक्षा का अधिकार, ये सारे अधिकार, तलाक का अधिकार, पुनर्विवाह का अधिकार, ये सारे अधिकार हिंदू कोड में सुरक्षित किए गए थे। मगर किसी को भी पच नहीं रहा था, क्योंकि हज़ारों सालों से उनको क्या आदत लगी थी, उनको आदत लगी थी कि जो महिलाएँ हैं उन महिलाओं को दबा के रखा जाए। महिलाएँ जो है वो पैर की जुत्ती हैं और नरक का द्वार है, और वही पैर की जुत्ती अगर सिर का ताज बने तो बर्दाश्त थोड़ी ना होगा लोगों को, उन लोगों को पसंद थोड़ी ना आएगा। इस वजह से लोग जो है उसका विरोध कर रहे थे। लेकिन बाबा साहब ने बाबा साहब ने कानून मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया उन्नीस सौ पचास में। बाबा साहब ने कहा कि जब मैं जिस चीज़ को सुरक्षित करने के लिए मैं इस, मैं प्रथम कानून मंत्री बना और अगर वही मैं अधिकार महिला को सुरक्षित नहीं करा पाया तो क्या फ़ायदा है मेरा ऐसा मंत्री बने रहने से। बाबा साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया। क्या कोई ऐसे इस्तीफ़ा दे देगा किसी के लिए? कोई नहीं देगा। महिलाओं के लिए, वो भी स्पेशली कि महिलाओं के अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए। और ये सब आता कहाँ से है? ये जो सारी बातें बातें आती कहाँ से हैं? ये जो ये जो मनुस्मृति है, ये सब बातें आई कहाँ से? ये सब बातें जो आती है, सारी की सारी बातें कहीं ना कहीं हमारे ये जो जाति का जो दंश है, ये जो ये जो फिक्स जो फिक्स करने का जो आत्मा जो है, ये सारी बातें यहीं से ही आती हैं। व्यक्ति चाहता है कि वो फिक्स हो जाए, महिलाओं को दास बनाया जाए, उनको हमेशा के लिए उनको वैसे ही बना दे। और आज आज हम देखते हैं भारत में, आज भारत में जो महिलाएँ हैं बड़े बड़े पदों पर हैं, बड़े बड़े पदों पर हैं। जब स्वयं इंदिरा गांधी जब प्रधान बनी थी भारत की, पहली वो महिला प्रधानमंत्री थी, उसने भी इस बात, उसने भी इस बात का थैंक्सफुल थी वो इस बात को लेके कि वो बाबा साहब की वजह से वो पहली मतलब प्रधानमंत्री बन पाए। क्योंकि अगर अगर भारत को निर्माण कर, भारत के नव निर्माण में बाबा साहब ने जो संविधान का जो निर्माण किया, उस निर्माण के वक्त अगर ये अधिकार सुरक्षित नहीं होते महिलाओं के, तो क्या महिलाएँ आज बड़े बड़े पदों पे जा सकती थी? नहीं जाती। ना वो आज शिक्षिका बनती, ना आज वो पायलट बनती, ना आज वो मंत्री बनती, ना आज वो प्रधानमंत्री बनती, ना आज वो राष्ट्रपति बनती, कहीं पर भी महिलाएँ नहीं जाती। मगर आज जो महिलाएँ अलग अलग जो जा रही हैं, उसका कारण है कि संविधान जो है उसने सारे अधिकार दिए, वो महिलाओं को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं पूरी तरह से। रुकना है। पूरी तरह से जो है महिलाओं को संविधान सुरक्षा प्रदान कर रहा है। और और ये मानसिकता है, ये मानसिकता है, कहीं बाहर से नहीं है। आपको ऐसे दिखा नहीं सकते कि महिला जो है वो कमज़ोर है। वो कहाँ से कमज़ोर है? बराबर है, एकदम इक्वल है वो, पुरुष के जैसा ही है वो। अगर देखा जाए तो उसमें उतनी एबिलिटी है, उसमें उतनी ही क्षमता है, सारी क्षमताएँ बराबर हैं, फिर किस बात में कम है, किस बात में कम है? लेकिन पुरुष उसको कैसे दबाएँ? क्योंकि मनुस्मृति में कहा है, मनुस्मृति में ये भी कहा गया है कि जो जो लड़की है वो शादी से पहले पिता के अधीन रहे, शादी के बाद पति के अधीन रहे, और फिर बेटा होना अनिवार्य है, और बेटा होने के बाद में बेटे के अधीन रहे, और फिर वो ख़त्म, मतलब स्वतंत्र उसका अपना कोई अस्तित्व नहीं है। और पहले मनुस्मृति के अनुसार ही अगर किसी महिला का पति मर जाए तो उसकी हालत ऐसी होती थी, और उस महिला को अगर बेटा भी ना हो, पति भी मर जाए और बेटा भी ना हो, तो जैसे धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, ना तो उसे कभी घर वाले पूछते थे और ना कभी ससुराल वाले पूछते थे, ना कभी समाज पूछता था, क्योंकि उसने तो लड़कियों को जन्म दिया। क्या अकेली वो उसके लिए उत्तराधिकार मतलब उत्तरदायी थी लड़कियों को जन्म देने के लिए? नहीं, पुरुष भी उतना ही उसके लिए उत्तरदायी है, मगर भोगना किसको पड़ता था? लड़कियों को। मनुस्मृति में यहाँ तक कहा गया है कि अगर कोई स्त्री बार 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 लड़कियाँ ही पैदा करें तो पुरुष ने उसको तुरंत छोड़ के दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। कैसा कानून है ये? कितना घिनौना कानून लड़कियों के लिए है। पति चाहे कैसा भी हो, शराबी हो, कबाबी हो, जुआरी हो, जैसा भी हो, पत्नी उसको स्वामी मानकर उसकी पूजा करती रहे। आज आज पति जरा हाथ लगा के देखे, डोमेस्टिक वायलेंस के केस में अंदर चला जाएगा और कोई बचा नहीं सकता उसको। क्यों? क्योंकि संविधान ने उसको अधिकार दिए हैं। आज अगर आज अगर कोई कहे महिलाओं को कि तुमने लड़कियाँ ही लड़कियाँ पैदा की पैदा करी और मैं दूसरी शादी कर रहा हूँ, करके तो दिखाए एक बार, संविधान आड़े आएगा, तुम कर नहीं सकते, क्योंकि कमी तुम्हारे अंदर है। तुम्हारे वजह से लड़की और लड़के निर्धारित होते हैं, लड़कियों की वजह से नहीं होता, महिलाओं की वजह से नहीं होता। आज ये सारी बातें हम जान रहे हैं, हम समझ रहे हैं, लेकिन मनुस्मृति ने हमें, अगर वो वो जो कानून था मनुस्मृति का, जब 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 भी मैं उस किताब को पढ़ती हूँ, मुझे मेरा जो शरीर है उसमें ऐसे मुझे खून उबलता हुआ दिखाई देता है। ये तो शुक्र है कि ये जो बौद्ध धर्म है, इस बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म ने बताया कि मैत्ता करो। दया के पात्र हैं वो लोग जिन्होंने महिलाओं को इस इस गर्त में पहुंचाया, दया के पात्र हैं वो लोग, क्योंकि उनको ये समझ में नहीं आ रहा आया कि उनकी भी बहन है, उनकी भी माँ है जिन्होंने उन्होंने जन्म दिया और उनको उन्होंने लज्जित किया, ऐसा करके उनको लज्जित किया है। और देखिए मनुस्मृति में, मनुस्मृति को बाबा साहब ने इसीलिए 25 दिसंबर 1925 को, 1927 को, सॉरी 1927 को बाबा साहब ने उसका दहन कर दिया, जला दिया ऐसी किताब को। और जलाने ज़रूरी था, क्योंकि अगर वो कानून भारत में रहेगा तो कहाँ से हम लोग अपलिफ्ट हो पाएंगे, क्योंकि अपलिफ्ट हो ही नहीं पाते। कानून है भाई, वो तो वो तो कानून है, कानून को कौन तोड़ सकता है। आज देखिए भारत में, आज जब किसी लड़की के ऊपर कुछ अत्याचार होते हैं, कानून बने हैं, वो तुरंत कानून का सहारा लेती है। आज देखिए 100 नंबर डायल करिए, 101 नंबर डायल करिए, क्या है ये सब? लड़कियों को, महिलाओं को सुरक्षा दी जा रही है, सुरक्षा प्रदान की जा रही है, किसके तहत? संविधान के तहत। अगर संविधान में प्रावधान नहीं होता महिलाओं की सुरक्षा का, तो कहाँ से ये सब कुछ होता? आज महिलाएं वो तलाक ले सकती हैं, तलाक देने लेने का अधिकार है, नहीं पति से पड़ती है, क्यों उसके साथ हम जीवन भर उसको ढोएं? हमने क्या, हमें क्या मतलब ठेका लिया है कि हम उसको ढोते बैठे जीवन भर? नहीं, हम क्यों ढोएंगे उसको, हम उसको नहीं ढोएंगे, उससे तलाक लेंगे और अपना जीवन अकेले गुजारेंगे। हम अकेले रहेंगे तो क्या हुआ, अकेले अपना जीवन गुजार सकते हैं हम।
और अगर महिलाएँ चाहें तो वो अकेले, अगर उनको लगता है कि किसी को उनको दत्तक लेना है या फिर अगर किसी को उनको आ, आ, गोद लेना है तो वो गोद ले सकती है। सुष्मिता सेन आज दो बच्चों की माँ है, क्या खुद के बच्चे हैं? गोद लिए हुए हैं। और बहुत अच्छी बात है, मैं रिस्पेक्ट करती हूँ कि उन्होंने दो लड़कियों को गोद लिया, दो लड़कियों को उन्होंने माँ का प्यार दिया। ये बहुत अच्छी बात है, हमें हमें भी ऐसा करना चाहिए। लेकिन किसकी वजह से? क्या मनुस्मृति की वजह से था? 1950 से पहले लेके देखती, क्या कोई लेने देता? बिल्कुल नहीं, अधिकार ही नहीं था कि आप आप दत्तक ले सकें किसी को, गोद ले सके किसी को, और वो भी सो अकेली माँ, वो भी सो अकेली स्त्री। लेकिन उस वक्त अभी अभी जो है महिलाएँ वो आराम से दत्तक लेती है, आराम से वो वो सिंगल पेरेंट्स करके भी अब नाम लिखा जाने लगा है। अगर किसी को लगता है तो वो सिंगल पेरेंट्स करके अपने बच्चों को पाल सकती है। मेरी भी एक फ्रेंड है, वो भी उस अपने पति से उस वो अलग हो गई है, उसको नहीं लगता, सिंगल पेरेंट्स करके अपने बच्चों को पाल रही है। माता और पिता में उसने अपना ही नाम डाला हुआ है और मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब मैं ये देखती हूँ, रियली मुझे बहुत अच्छा लगता है। सिंगल मदर है, सिंगल मदर अपने बच्चों को पाल रही है। ज़रूरत क्या है उसके नाम को रखने की जिस दो बच्चों को पाल ही नहीं सकता। पिता का नाम तो तभी हो जब वो पिता जैसा प्यार दे, उसको वो सब बातें दो जो एक पिता देता है। पाले महिला और नाम चले पिता का, ये कहाँ का ये था। लेकिन अभी देखिए, अभी संविधान की वजह से सब कुछ हो रहा है। आज हम बड़े फक्र से कहते हैं कि पति की संपत्ति में मेरा बराबर का अधिकार है, बराबर है। शादी के बाद में हमारा बराबर का अधिकार होता है। मनुस्मृति क्या कहती है? कोई अधिकार ही नहीं है। हुआ रही हो तुम, होती कौन हो अधिकार मांगने वाली? बेटा हुआ तो ठीक है, बेटा नहीं हुआ तो तुम्हारा कुछ नहीं है, इस घर में तुम्हारा कुछ भी नहीं है, तुम दूसरे घर से आई हो और, और ना इधर की ना उधर की। लेकिन अभी वो चाहे तो पति पति की संपत्ति में वो अपना आधा आधा हिस्सा मांगती है, कुछ भी हो जाए तो वो कहती है कि मेरा भी आधा का आधा का हिस्सा है, मैं आधे के हिस्से की उत्तराधिकारी हूँ इस घर की। पिता से भी वो अपना अधिकार ले सकती है। तो ये अधिकारों को बाबा साहब ने तो सुरक्षित किया है, लड़े हैं बाबा साहब इनके लिए, रात रात और दिन उन्होंने एक किए हैं। बाबा साहब जड़ में गए, बाबा साहब ने ऐसे ऊपर ऊपर काम नहीं किया। बाबा साहब ने ये देखा कि आखिर समस्या कहाँ है, समस्या की जड़ कहाँ है। और जब बाबा साहब ने समस्या की जड़ देखी तो बाबा साहब ने ये जड़ देखी कि पुराना कानून जो था वो पुराने कानून ने महिलाओं को इस प्रकार से करके रखा था। तो बाबा साहब वो जो पुराना कानून था उस कानून को बाबा साहब ने 1927 में ही फूक डाला और हमें उसको सेलिब्रेट करना चाहिए। हम महिलाओं ने इकट्ठा आकर उस दिन को हमें सेलिब्रेट करते आना चाहिए। हम उस दिन को अपना स्वतंत्रता का दिन माने जिस दिन मनुस्मृति को जलाया गया था, और फक्र से हम उसको सेलिब्रेट करें। वो महिलाओं को स्वतंत्रता दिवस है, वो महिलाओं का लोकतंत्र का दिवस है कि उस दिन उस कानून को बाबा साहब ने जला दिया। और देखिए फिर 1950 में बाबा साहब ने एक नया कानून दिया, जिस नए कानून के तहत हम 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 इस भारत की जो आधी जनसंख्या, वो आधी जनसंख्या पुरुषों के बराबर का अधिकार रखती है। इसलिए बाबा साहब वहाँ तक गए, बाबा साहब उस जड़ तक गए। बाबा साहब ने देखा कि मानसिकता को बदलना पड़ेगा, हमें पुरुषों की मानसिकता को बदलना पड़ेगा, हमें हमारी मानसिकता को बदलना पड़ेगा, हमें नारी में कॉन्फिडेंस देना पड़ेगा। बाबा साहब ने जब 1925 का अधिवेशन किया, 1925 के अधिवेशन में बाबा साहब ने महिला को कॉन्फिडेंस दिया, आप अच्छे से रहो, साफ सुथरे कपड़े पहनो, अच्छे से रहो। अगर पति पी के आता है तो उसको घर में मत अंदर आने दो। मुझे बड़ा, मुझे बहुत खुशी होती है जब मैं महिलाओं को महाराष्ट्र में देखती हूँ कि पति पी के आ गया तो बाहर ही रखती है, अंदर ही नहीं आने देती। उत्तर प्रदेश में तो कुछ और ही रंग देखने को मिलता है, पी के आता है, पीटता है, फिर भी दरवाज़ा खोल देती है। कई बार महिलाओं से मैं कहती हूँ क्यों खोला दरवाज़ा तुमने, अगर वो पी के आया तो बाहर ही छोड़ देती है उसे। और अगर मारे, मैं ये नहीं कह रही कि आप मारो, अगर पति मारता है तो कम से कम उसका हाथ तो पकड़ सकती हो, उसका डंडा तो पकड़ सकती हो। ये ये, ये जो, ये जो कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस कहाँ से आया? ये बाबा साहब ने कॉन्फिडेंस दिया। बा-, बाबा साहब ने शिक्षा का वो अधिकार दिला के हमें वो कॉन्फिडेंस भर दिया कि हम अपनी लड़ाई अब खुद लड़ सकते हैं, हमें ज़रूरत नहीं अब किसी की, क्योंकि ह-, हमें वो क्षमता डेवलप होगी। बाबा साहब ने झकझोर दिया महिलाओं को कि उठो, तुम शेरनी हो, तुम शेरनी हो, तुम अपनी सुरक्षा खुद कर सकती हो, सब कुछ तुम्हारे पास है। और ये जो इतना बड़ा जो कॉन्फिडेंस बाबा साहब ने हम महिलाओं को दिया, ये कम नहीं है। क्योंकि मैं भी उत्तर भारत से, उत्तर भारत से मैं बिलोंग करती हूँ, तो मैं देखती हूँ उत्तर भारत में महिलाओं की स्थितियों को देखती हूँ। आज उत्तर भारत में महिलाओं की स्थिति बहुत अप हो रही है, महिलाएँ धीरे धीरे करके बहुत आगे आ रही हैं। लेकिन मैं उन महिलाओं की बात नहीं कर रही हूँ, मैं उनकी बात कर रही हूँ जो आज भी गाँव में रहती हैं। आज भी उनकी स्थिति बहुत सारे गाँव में एज ए टिज है, आज भी उनको वैसे ही सताया जाता है, उनको मालूम ही नहीं कि उनके अधिकार क्या है। और जब उनको बताया जाता है, जब उनको बताया जाता है कि, कि हमारे क्या क्या अधिकार हैं, संविधान ने हमें यही अधिकार दिए हुए हैं, हम अगर हम जाएं तो हम कानून के तहत अपना बचाव कर सकते हैं, तो महिलाओं में एक विश्वास आता है खुद को बचाने का, एक विश्वास आता है उस परिस्थिति से लड़ने का। ये बहुत बड़ा, ये बहुत बड़ी क्रांति बाबा साहब ने की। ये क्रांति रक्त की क्रांति नहीं थी। ये बाबा साहब ऐसा नहीं किया कि पुरुषों ने मतलब लड़ महिला के ऊपर अत्याचार जो करो, चलो चलो अभी हथियार निकालो और सबको ख़त्म कर दो, अब ऐसा नहीं किया बाबा साहब ने। बाबा साहब ने मानसिकता को चेंज किया। ये जो मेंटलिटी है, बाबा साहब ने इस मेंटलिटी को बदलने की बात की। बाबा साहब ने इस मेंटलिटी को इस ढंग से बदला कि बाबा साहब ने बौद्ध धर्म दिया। एट लास्ट बाबा साहब ने हमें बौद्ध धर्म दिया और वो बौद्ध धर्म हमें और भी शेरनी बनाता है, क्योंकि बौद्ध धर्म में महिलाओं को बराबर का अधिकार है। महिलाएं और पुरुष बौद्ध धर्म में अलग-अलग नहीं है, वो दोनों, दोनों, दोनों जो है एक जैसा विकास कर सकते हैं, दोनों को बराबर का अधिकार है, दोनों अपनी अपनी बात बराबर ढंग से रख सकते हैं। जैसे थेरी गाथा की हम बात करते हैं तो थेर मतलब जो उच्च ऐसे पुरुष होते हैं जिनको भिक्षु कहा जाता है, उनकी गाथा। और थेरी गाथा किसकी है? महिलाओं की गाथा है। ये पहले इतिहास की बात है कि थेरी गाथाओं की बातें हुई।
बौद्ध धर्म में महिलाओं की बातें हुई और बौद्ध धर्म को अगर हम देखें तो बौद्ध धर्म महिलाओं को ऐसे श्रेष्ठ दर्जा दिया गया। बुद्ध ने कभी डिस्क्रिमिनेट नहीं किया महिलाओं को, बुद्ध ने हमेशा महिलाओं को बराबर का माना। और बाबा साहब ने, बाबा साहब को ये मालूम था कि मैं कितने भी अधिकार दे दूँ, लेकिन अगर इनकी मानसिकता चेंज नहीं हुई तो अधिकार भी देकर भी कुछ नहीं होगा। आपको आपको हथियार आपके हाथ में पकड़ा दिया, आप में ये कॉन्फिडेंस ही नहीं कि आप हथियार पकड़ के हथियार चला लो तो आप कैसे चलाओगे हथियार? हथियार रखा है, लेकिन हमें कॉन्फिडेंस तो हो कि आप हथियार को पकड़ सकते हो। ये कॉन्फिडेंस बाबा साहब ने दिया है, ये कॉन्फिडेंस दिया कि आप लड़ सकती हो, आप अपना बचाव कर सकती हो, आप में वो क्षमता है। और आज इसी क्षमता की वजह से, आज इन्हीं सभी बातों की वजह से महिलाएँ अपने आप को बचा रही हैं, महिलाएँ अपना संरक्षण कर रही हैं। तो हम हम अगर पुराने काल से और अभी तक की बात करें तो कोई भी इतना बड़ा हितोषी इस पूरे भारतवर्ष में बुद्ध के बाद में पैदा नहीं हुआ था। लेकिन हम देखें तो बाबा बाबा साहब जो है वो बहुत बड़े हितोषी महिलाओं के हुए। मैं ये नहीं कह रही, मैं उन उन लोगों को, मैं उन महापुरुषों को मैं डिनाई नहीं कर रही जिन्होंने वक्त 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 पे काम किया, मगर वो काम एक पर्टिकुलर एरिया में था, वो छोटा छोटा काम था। लेकिन महिलाओं ने बड़ा, बाबा साहब ने महिलाओं के लिए बड़ा काम किया, एक कानून बनाकर, उसको एक सही संरचना देकर, बौद्ध धर्म का मार्ग देकर बाबा साहब ने एक बहुत बड़ा काम किया। और उसी की वजह से हम आज जो महिलाएँ हैं, हम महिलाएँ आज अपने पैरों पर खड़ी हैं। आज हम आज हम पुरुषों से कंधे से कंधे मिला के चलती हैं, आज हम अपने मत देती हैं, आज घर में हम हमारे हमारे साथ में बराबरी का व्यवहार किया जाता है। तो ये सब कुछ मानसिकता की वजह से आज धीरे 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 करके मानसिकता चेंज हो रही है। धीरे धीरे करके लोग ये समझ रहे हैं कि जो जो लड़कियां हैं, जो महिलाएं हैं, वो महिलाएं इस भारत का आधा हिस्सा है। उससे पहले किसी ने बात नहीं की, बहुत लोग हुए, अलग अलग ढंग से लोगों ने बात की, लेकिन इस प्रकार से बात नहीं की कि भारतवर्ष में वो महिलाएं जो है वो वो पुरुषों, वो भारतवर्ष का आधा हिस्सा है। ये बात सब प्रथम बाबा साहब ने ही की। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी ये जो आ, लॉर्ड बुद्धा ना, लॉर्ड बुद्धा चैनल जो है उसको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी कि उन्होंने उन्होंने मुझे मौका दिया अपने दो शब्द कहने का, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का, क्योंकि आ, आज मैं आपके सामने दो शब्द कहकर अपनी फीलिंग्स को शेयर कर कर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि चलो कम से कम मुझे बोलने का मौका मिला। और ये मौका भी आ, बाबा साहब की वजह से ही है। इसीलिए बाबा साहब जो है वो हमारी माँ हैं और हमारे पिता हैं, वही हैं जिन्होंने हम हमें जन्म दिया, हमारे अधिकारों का जन्म दिया। बाबा साहब ने अपना आंचल दिया जिसको संविधान कहते हैं। तो धन्यवाद लॉर्ड बुद्धा चैनल कि आप एक अच्छा, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों में जागरूकता फैलाने का काम कर रहे हैं, बताने का काम कर रहे हैं। और पुनः मैं किसी नए विषय को लेकर आपसे फिर से रूबरू होंगी। आज के लिए इतना ही। सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम।